विदिशा में बाल समरक्षन आयोग की बेंच लगाए गई इस बेंच में बाल समरक्षन आयोग के राष्ट्री अध्यक्ष प्रियंग कानून को उपसित रहे उन्हों ने इस दोरान कहा कि विदिशा पिछला जिला है कानून गों ने ये भी कहा कि मुझे गिल्टी है कि संवेदन शील होना पड़ेगा धातल पर काम करना होगा तभी बच्चों को उनकी अधिकार मिल सकेंगे पास जो अरजित ग्यान है उसका रिवीजन हो जाता है और काम करने में हमको पूर आइसा नहीं होती है कई अंजी ओपी काम करते हैं प्रसासन भी काम करता है दम भरते हैं कि बच्चेओं से बाल मजदूरों को रैस्क्यू किया है और यकिनन आप लोगों के माध्यम से भी यह संटेश्म और लोगों को देना चाहूंगा की ज्यादा से ज्यादा शिकायतायोग के पास करें जिस सम्य जब्राइब साधन शीर्ता के साथ काम करेंगे तब ही हम बच्चों का करबाएं थाने पठाने पेना पिस्के और अगर अधिकारियों में दंपाव होगा तो हमको दिक्कत होगी हमको संवेदेंशील अधिकारी संवेदेंशील समाज संवेदेंशील परिवार का निर्मान करना होगा तभी हम बच्चों के अधिकार सुनुश्चित करना होगा साथ ही उन्होंने आरोप लगाए कि विदीशा में बाल अधिकार सेलक्षिन के हिट में काम नहीं किया गया है ब्यूरो रिपोर्ट कबर्बान नियूस विदेशा